मित्रों नमस्कार, हम आ गए हैं अट्ठाईस बटे अट्ठावन गोकुलपुरा आगरा।
मैं पूरा भवन आपको दिखा देता हूँ।
उनके कर कमलों से, जैसे आंगन में वृक्ष हुआ करता था तो उन्होंने नीम का पेड़ लगाया हुआ था, आज भी वो नीम का पेड़ महाराज जी के घर में महाराज जी की तप स्थली कमरे में ही अक्सर महाराज जी आते थे और यहीं निवास करते थे।
लगा
मित्रों नमस्कार, हम आ गए हैं अट्ठाईस बटे अट्ठावन गोकुलपुरा आगरा। इस भवन में महाराज जी और महाराज जी का परिवार रहा करता था और मैं तो ये कह रहा हूँ कि किसी न किसी रूप में आज भी रह रहे हैं। तो आज इस पूरे भवन के हम आपको दर्शन करवा रहे हैं। मुख्य द्वार से भैया के साथ मैं चलता हूँ। आज आपको याद आ रही होगी फोर चर्च लेन प्रयागराज इलाहाबाद, है ना। दादा के साथ हमने ये बताया था कि वो महाराज जी का स्थायी निवास है। आज इस निवास में जो आगरा में है उसमें आ गए हैं, कमरा है। और आपको बता दें ये फिटिंग भी बहुत पहले की है, बहुत पुरानी फिटिंग है।
अभी ये पुरानी है,
और स्विच इस तरह के अभी भी देखने को मिलते हैं। तो इस तरह के स्विच होते थे और साठ के दशक का है ना।
साठ के। हाँ वही है।
पूरा भवन आपको, क्योंकि जब हम आए हैं तो इसके कण कण में मानव देह, वैसे तो हर कण में विराजमान है महाराज जी, लेकिन यहाँ के पूरी रज में कण में आपका तन, आपके चरण स्पर्श हुए हैं। तो हम चाहेंगे कि हम आपको पूरा भवन, पूरा घर जहाँ महाराज जी रहे, महाराज जी ने तपस्या की, तो उसका भ्रमण आपको करवा दें। यहाँ पर ये ताला लगा हुआ है इस कमरे में, तो इसमें कौन रहता था? इसमें कोई रहता है अभी कि नहीं?
अब नहीं।
इसमें बाबूजी की पत्नी रहती है।
है, छोटे बाबूजी की पत्नी रहती थी, बंद रहता है।
हाँ, अम्मा जी रहती थी।
है? ये कमरा भी बंद रहता है
हाँ बंद है।
हाँ, इसमें बाबूजी तैयार होते थे।
सा, सा, हाँ सामान वामान रखा है तो बंद है।
इसमें। अच्छा, बाबा जी का ये रखा हुआ है। आइए पूजा घर हम आपको दिखाते हैं। बेटा यही पूजा घर है?
जी, यही पूजा घर है।
हाँ, पूजा घर में आ गए हैं। और ये पहले से ही ऐसे ही पूजा घर ही था क्या ये?
नहीं, हमारे आने के पहले यहाँ पर ही रखे जाते थे, मतलब ठाकुर जी जब हम आए थे तो घर के ठाकुर जी यहाँ पे ही रखे जाते थे।
हाँ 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 हाँ,
फिर उसके बाद हम आए थे तो हमने अपने ठाकुर जी यहाँ पे इस वाली अलमारी में भी शिफ्ट कर दिए। फिर दोनों की मतलब पूजा होती है, सेवा होती है
अच्छा
नहीं हम ये जब हम आए थे तो ये पूजा घर ही था उस
सुबह।
अच्छा,
समय।
आपको हाँ, अब ज़्यादा तो पता नहीं कि क्या था पहले, हम तो दस साल से दस बारह साल का एक वो है।
तो इसी का विस्तार आपने कर दिया है। हाँ हाँ, इस कमरे में भी
हाँ, वो ये वो एक गेट उधर है, एक गेट इधर है।
एक इधर है,
हाँ, ऐसी इसका है एक गेट बगल से इधर भी।
अच्छा उधर है, एक इधर है।
हाँ जी।
तो ये पूरा अब कमरा है महाराज जी का। यहाँ बैठ के सब लोग पूजा करते हैं।
हाँ
और जो बेटी को अनुभव हो रहा है, जो राम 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 कहाँ बन जाता है, इस जगह बन जाता है।
यहाँ। हाँ, ये मेरे हनुमान जी हैं, ये मेरे <laughs> श्री कृष्ण है। मैं पाँच साल की थी तब लेकर आई थी इनको।
अच्छा अच्छा, हनुमान चालीसा भी रखा हुआ है।
हाँ, ये राम।
तो हम देखिए मा, माता जी का चित्र यहाँ पे भी लगा हुआ है। आ, महाराज जी तो कंबल में है, विराजमान है दोनों लोग। माता जी की यही फोटो मिलती है और कहीं कहीं शादी ब्याह में होगी तो फिर खोज करेंगे। और इस घर से जो हमें यादें मिली हैं हमने आज आपको बताई हैं। ये पूजा घर के विभिन्न देवता, मूलतः हनुमान जी, बालाजी, भगवान श्री राम, महाराज जी बैठे आप देख रहे होंगे।
ये बाबूजी की फोटो।
तो ये धर्मनारायण जी का एक अलग से चित्र है। मुझे लगता है कि ये जब सेवानिवृत्त हो गए हैं, है ना, उन, उन्होंने इसी घर का है।
हाँ, उसके बाद घर का है, घर का।
हाँ
हाँ जी जी, बात का है लास्ट का है।
हाँ, ये चित्र जरा नज़दीक से दिखा दीजिएगा, बाबूजी का है, धर्मनारायण जी का।
जी
ये वृंदावन का है। और इससे पहले जो उम्र का पायदान समय जो दस्तखत करता है चेहरे पे, अरे मेरे पे भी किए हैं, आपके पे भी किए हैं कि शिशु से जब हम लोग समय बढ़ता है तो
जी। हम्म, बड़े होते हैं।
देखो महाराज जी की ये फोटो और बाबूजी की फोटो मिलती है।
ये धर्मनारायण जी का पहले का चित्र है। हाँ, काफ़ी चेहरा मिलता है। और धर्मनारायण जी के दर्शन करने का मुझे सौभाग्य वृंदावन में ही मिला था। बड़े बाबूजी से तो केवल फ़ोन पे वार्ता हुई, भोपाल जाने का समय नहीं मिल पाया। समय क्या, इच्छा नहीं रही होगी महाराज जी की, समय तो मिल ही जाता है। तो आज इस गोकुलपुरा मंदिर में हम आपसे सीधे सीधे दर्शन करने के लिए कह रहे हैं कि यहाँ दर्शन आप कर लीजिएगा। और इस जगह में महाराज जी, महाराज जी के सुपुत्र, महाराज जी की धर्मपत्नी, महाराज जी की अग्रिम पीढ़ी और इवन चार पीढ़ियां तक इस भवन में, इस घर में रही हैं। और ये सौभाग्य ये है कि ये बेटी है, पिताजी है, माताजी है, इनको जो है यहाँ रहने का सौभाग्य मिला। मैं आपके रिलेशन से कह रहा हूँ, हमारी तो बेटी के बराबर हैं। <laughs> तो दर्शन करते हुए मैं आपको मंदिर के और भाग की ओर भी ले चलता हूँ। महाराज जी के दरबार में यहाँ अट्ठाईस बटे अट्ठावन गोकुलपुरा आगरा पता मैं इसलिए बार बार बताता हूँ कि आप यहाँ पर पाएंगे कि कुछ अलग से चमत्कार होते हैं। जैसे इस जगह बैठ के ये फर्श जरा दिखा दीजिएगा, इसी जगह जहाँ भी ये बिछा हुआ है, इस जगह जब ये बेटी जो पूजा करती है तो गंगा जल जैसे हाथ से गिरा तो उससे राम राम बन जाता है। और राम राम फिर वो आप पोछा भी लगाएं या वैसे हटाएं तो वो एकदम नहीं हटता और कई कई दिनों तक बना रहता है। यहाँ पर जब गंगा जल गिरता है हाथ से पूजा के समय, ऐसा कितने बार हुआ है? लगभग कई बार हुआ है।
कई बार हुआ है अभी। हाँ, कई बार हुआ है। मतलब संकल्प लेते हैं ना, तो अब संकल्प लेते हैं तो ऐसे गंगा जल तो थोड़ा सा गिर रहा है एंड then आप संकल्प ले रहे हो पूजा शुरू करने से पहले, तब जब गंगा जल गिरता है तब अपने आप मतलब जब गंगा जल गिरता है तब अपने आप राम बनने लग जाता है।
अच्छा, हाँ। हाँ।
और फिर थोड़े टाइम बाद मतलब मैं पूजा करके उठ जाती हूँ तो वो सूख जाता है। तो मुझे तो ऐसा कोई आइडिया नहीं था, मुझे दिखता था कि हाँ राम नाम बनना है, पर ना मैं ये सोचती मैं ये मिट जाएगा, बट वो मिटता नहीं था।
हम्म हाँ हम्म हम्म।
फिर उसके बाद मैंने मम्मी को पहले पापा को बुलाया सब।
कई बार पोछा लगवा के देखा।
हाँ, सबसे पहले मैंने पापा को बुलाया था जब मुझे ये अनुभव हुआ था। मैंने कहा देखो पापा इसमें ना राम बन रहा है, देखो कैसे राम बन रहा है।
हाँ।
तो पापा ने देखा, पापा ने कुछ नहीं कहा, पापा शांति से चले गए। फिर उसके बाद ना मतलब मम्मी आई तो उन्होंने ना जब देखा कि छूटने से भी नहीं छुटा, मतलब छुड़ाने से भी नहीं छुट रहा, तो ये मतलब चमत्कार है, चमत्कार।
हम्म हम्म चमत्कार जो चित्रकारी दी गई है। आप दूसरे कमरे में आ जाते हैं तो ज़रा नज़दीक से दिखा दीजिएगा। ये देखिए, ये सन बासठ की चित्रकारी हो और आज भी ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल अभी अभी बनाई और बड़ी उभरती हुई सी है। तो आगे भी और फर्श ये चित्रकारी है। ये हम आ गए दूसरे कमरे में और फिर पीछे भाग में आंगन है, है ना, जिसको हम आंगन कह सकते हैं। तो अब हम आंगन में आ गए हैं और महाराज जी के समय में ये देखिए इधर भी है, आंगन में भी जो बिछा हुआ है, ये इसको पटिया बोलते हैं, पटिया पत्थर, लाल पत्थर जो छत में यूज होता है। तो ऊपर भी दिखा दीजिए, डबल स्टोरी बना हुआ है। ये महाराज जी का पृष्ठ भाग हम कह सकते हैं। और उनके कर कमलों से, जैसे आंगन में वृक्ष हुआ करता था तो उन्होंने नीम का पेड़ लगाया हुआ था, आज भी वो नीम का पेड़ लगा हुआ है।
और नीम का भी ध्यान नहीं हमें कि महाराज जी ने लगाया था कि लगा हुआ था, ये हमें कंफर्म नहीं है।
अच्छा अच्छा, नहीं बता तो बच्चे यही रहे हैं।
बच्चे बच्चे जानते हम कहे या हमसे कोई कहे तो वो चीज़
अच्छा अच्छा, ये बताया जाता है, लेकिन मुझे लगता है कि जो उसकी उम्र है वास्तव में उसी समय का पेड़ मालूम पड़ रहा है। क्यों साहब, इतनी मोटाई जो है।
नहीं, पेड़ तो पुराना है भाई साहब, ये पेड़ तो काफी पुराना है।
हाँ हाँ, काफी पुराना है। ये गेट भी है, खोल दीजिए। ये ये गेट है और पृष्ठ भाग में भी गली है, इधर से निकल सकते हैं।
ये सीधे बाहर निकल जाती है।
और बताते ये हैं कि इस गली से ही मोटरसाइकिल आती थी और महाराज जी के छोटे सुपुत्र यहीं अपनी मोटरसाइकिल खड़ी किया करते थे।
यहीं से आया
तो इस घर के हमने आपको दर्शन करवाए। तो हम नीचे थोड़ा सा निकल रहे हैं और ये जीना है, जरा जीना जीना दिखा दीजिएगा पहले। नीचे जाते हैं और हालांकि आज बिजली के तार और वो सब दिखाई है, लेकिन ये खुलते नहीं हैं। ये तपस्थली में लोगों को जाने नहीं देते, लेकिन ये सौभाग्य हम सबका है जो यहाँ के दर्शन करने को मिल रहे हैं। ये रात्रिकालीन दृश्य है, बिल्कुल ये महाराज जी की गुफा है और घर में जो गुफा है जिसमें वो कर रहे थे, अब हम लाइट की सहायता से आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। अब नीचे उतर आए हम और नीचे उतर के आपको पूरी गुफा दर्शन कर लीजिए। यहाँ पर मटके भी रखे हैं, इसके अंदर भी एक गुफा और है, ये मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन इसमें हम अंदर नहीं जा रहे हैं। ये यहाँ चक्की रखी हुई है, इस चक्की के भी दर्शन कर लो, क्योंकि जरूर इसका पिसा हुआ महाराज जी ने खाया होगा, महाराज जी ने भोजन प्रसाद में लिया होगा। और यहाँ पर अंदर पूरी तरह से ध्यानस्थ होने के लिए, पूजा करने के लिए बहुत सही जगह घर में भी बनाई हुई है। तो इस गुफा के दर्शन करते हुए हम आपको वापस लिए चलते हैं ऊपर छत की ओर। हम आ गए हैं प्रथम मंजिल पर और प्रथम मंजिल में आप देख रहे हैं कि ए सी भी लगा हुआ है। ये शायद बाद में लगवाया गया है, है ना। ये भवन तो पहले बन गया है और ए सी बाद में लगा है। एक हॉल टाइप यहाँ भी एक बड़ा कमरा है, इसके भी आपको इसलिए दर्शन करा देता हूँ कि आप कर कर के दर्शन कर लीजिए। ये कमरा हम आपको ऊपर है इसलिए दिखा रहे हैं कि इस कमरे में ही अक्सर महाराज जी आते थे और यहीं निवास करते थे। रात विश्राम करना है तो ये उनका कमरा हुआ करता। घर में एक कमरा होता ना कि ये इनका कमरा है, ये उनका कमरा है, तो उनमें ये कमरा महाराज जी प्रयोग करते थे। इस समय आप गोकुलपुरा निवास के दर्शन कर रहे हैं। महाराज जी इस निवास को अपनी देख रेख में बनवा कर गए और बिल्कुल यह नज़दीक किसी पड़ोसी तक को नहीं मालूम कि ये बाबा जी हैं। पूरी तरह बताते थे, कुर्ता पहनते थे, धोती पहनते थे और यहाँ पता ही नहीं चल पाया कि यहाँ पर बाबा नीम करोरी रहते हैं, क्योंकि जो दौर था इस मकान को बनवाने का वो उन्नीस सौ बासठ का था। और आप पूरी ज़िंदगी यानी जब अकबरपुर से गए बबनिया, बबनिया से नीम करोरी आए, नीम करोरी से किला घाट गए, किला घाट के बाद पूरे भ्रमण, पूरे देश का भ्रमण हम कहते हैं किया है। और इसके बाद उन्नीस सौ बयालीस में जब पूर्णानंद तिवारी को मिले थे तो कह दिया था कि हम बीस साल बाद मिलेंगे, तो उन्नीस सौ बासठ में मिले जाके। और उन्नीस बासठ सन उन्नीस सौ बासठ में जब kainchi dham का निर्माण हो रहा था और इधर ये गोकुलपुरा का घर बन रहा था, तो आज उसकी ऊपरी मंजिल पर हम खड़े हैं। आप यहाँ से दर्शन कर लीजिएगा। और बिल्कुल मैंने आपको उसी तरह से दर्शन करवा दिए हैं जिस तरह से हमने आपको प्रयागराज फोर चर्च लाइन की करवाए थे। वहाँ पर भी जीना पर महाराज जी के चरण चिन्ह हैं, आज भी हैं। और गोकुलपुरा आगरा में महाराज जी के भवन से राम राम की बातें सुनाते हुए आपसे बोलते हैं राम राम, फिर मिलेंगे, राम राम।